हेलो, गुड मॉर्निंग सभी को। कैसे हैं सब? राधे राधे। लीजिए प्रभु के दर्शन कर लीजिए। आज है संडे और नहा धो के तैयार हैं प्रभु जी। अब चल रही है नाश्ते की तैयारी। तो पायल को खाने आलू के पराठे और मैं बनाऊंगी अपने लिए आलू की चाट। तो ये इसमें मैंने एक प्याज, हरी मिर्च और धनिया वगैरह काट लिया है। सूखे मसाले डाल रही हूँ, मिर्च डाल लिया है, धनिया, एक चम्मच जीरा डाला है, नमक डाल दिया है, एक चम्मच डालूंगी अमचूर। अमचूर मैंने इसमें अभी डाल दिया है, पहले ही डाल दिया था। और केवल पायल के लिए बनेंगे पराठे, तो मैं तीन आलू का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसमें मैं तीन या चार पराठे बनेंगे। वो दो खाएगी या एक खाएगी, वो दो खाएगी या तीन खाएगी, वो उसकी मर्ज़ी है। पराठे इसमें चार बन जाएंगे लगभग। और मैं पराठे नहीं खाऊंगी क्योंकि काफ़ी हैवी हो जाता है। मैं अपने लिए बनाऊंगी चाट। तो मैंने चाट बनाने के लिए इसमें टमाटर काट लिए हैं, प्याज काट लिए हैं, हरी मिर्च काट ली है और एक आलू मैं इसमें कट करके डाल लूँगी और चाट मसाला डाल दूँगी और नींबू डाल दूँगी। बस ये मेरा नाश्ता होगा क्योंकि पराठे काफ़ी हैवी हो जाते हैं। मैं वेट लॉस कर रही हूँ तो इसलिए मैं पराठे वगैरह नहीं खाती हूँ। और पराठे अब हमारे घर में काफ़ी दिन बाद बन रहे हैं, जब से अब गया है ना तब से अभी बने हैं, क्योंकि पायल का भी इतना ज़्यादा ऑयली वगैरह खाना नहीं होता तो मैं नहीं देती उसको। बस चाट बना कर मैं साइड में रख दूँगी। पहले मेरे को बनाने हैं पायल के लिए पराठे, तब मैं बाद में नाश्ता करूँगी। चाट तैयार है, आप भी आके खा लीजिए। आइए, मैंने पराठा बना के डाल दिया तवे पे। आ जाइए आप भी नाश्ता कर लीजिए सभी। और मैंने सर्व तो मतलब पायल दूध से ही खाती है, दही वगैरह तो खाती नहीं कि ना मक्खन खाती है इतना ज़्यादा, खा तो लेगी मतलब नुकसान देता है उसको, तो इसलिए ज़्यादा मक्खन वगैरह देते नहीं है। तो इसलिए मैंने सर्व करके तो नहीं दिखाया, बस सेक रही थी तो मैंने थोड़ा सा ये वीडियो में ले लिया है। और देखो पराठे वगैरह टेस्टी तो ज़्यादा लगते ही हैं, हेल्थ के लिए कैसे भी हों, लेकिन स्वाद तो ज़्यादा देते ही हैं। और जो चीज़ जीभ पे ज़्यादा स्वाद देती है ना, वो हमारे लिए ख़तरनाक होती है। और इसके बाद आज मैं करने वाली हूँ अपने लिए एक काम, मैं करने वाली हूँ सूट की सिलाई। देखो मैं मशीन वगैरह रख के तैयार बैठ गई हूँ। अब मैंने गला काट के रख रखा है, ये मुझे आता है थोड़ा थोड़ा सा सिलना, लेकिन मैंने आपको कटिंग नहीं दिखाई है क्योंकि मुझे लगा ऐसा कि अगर गलत हो गया या तो फिर ये सब ये बोलेंगे कि भाई गलत सिलती है यार फिर भी दिखा रही है। तो मैंने पहले कटिंग कर लिया था इसको और आज मैं इसको सिल रही हूँ। एक एक चीज़ों को बड़े ध्यान से कर रही हूँ ताकि गलतियाँ कम से कम हों। और फिर ये हाँ कि काफ़ी दिन पहले सिला था, कई साल हो गए, तो अब सोच रही हूँ कि एक बार सिल के देख लेती हूँ, अगर अच्छा सिलेगा तो खुद ही सिल लिया करेंगे, क्योंकि ना टेलरों के बड़े नखरे होते हैं, एक एक महीना पेंडिंग रखते हैं कपड़ों को अपने पास। और जो मतलब हमारे घर में पहनने के कपड़े होते हैं वो तो हम सिल ही सकते हैं, चलो जो बाहर जाने के हैं या थोड़ा कुछ डिज़ाइन करा रहे हैं तो वो बाहर सिलवा लो, लेकिन जो घर में पहनने के हैं कोशिश करूँगी उन्हें सिल लूँ। अगर ये अच्छा सिल गया तो देखती हूँ, फिर कोशिश की करूँगी कि एक दो और बनाऊँगी तो उससे मेरा हाथ साफ़ हो जाएगा।
सिलाई में। और कोई दिक्कत होती है ना तो मैं दीदी, मेरठ वाली दीदी से पूछ लेती हूँ फ़ोन करके, उन वो टेलर है ना, वो बहुत अच्छी सिलाई करती हैं। लेकिन उनके पास इतनी भीड़ होती है हमारे कपड़ों को तो वो ना फिर पेंडिंग कर देती हैं, अरे तुम तो घर के हो, बाहर वालों के जल्दी सिलना है, तो इसलिए वहाँ भी नहीं जा पाते हैं कपड़े। अब गले को ना मैंने कटिंग करके एक कपड़े पे ऐसे रख के और सिलाई लगा ली है, और अब इसको अंदर को मोड़ के इसके किनारे, तब जो सूट का आगे वाला पार्ट है उस पर रख के तब इसको सिलेंगे। पहले सीधी सिलाई लगाएंगे, उसके बाद हम लगाएंगे इसमें मतलब चारों तरफ सिलाई। पहले तो एक कपड़ा बुकरम के ऊपर इस तरह मोड़ लेते हैं हम, फिर सूट पर लगाते हैं। और यहीं हमारे घर के आसपास ही एक टेलर था, वो ठीक सिल रहा था कपड़े और टाइम पे भी दे रहा था, क्योंकि उसने नई दुकान खोली थी तो उसके इतनी ज़्यादा भीड़ नहीं थी। और मेरे लगभग छः या सात सूट उसने सिले भी, लेकिन अब पता नहीं क्या हुआ, वो कहीं चला गया, तो अब फिर दिक्कत हो गई टेलर की। और मुझसे ना बहुत ही कम, मतलब बाहर ना इन कामों के लिए बार बार जाना पड़ता है, और मुझे बाहर जाने में बहुत ज़्यादा आलस आता है। तो ये देखो मैंने जो फ्रंट पार्ट है सूट का, उसके ऊपर गले को रख के बीचों बीच इस तरह, पहले मैं बिल्कुल बीचों बीच सिलाई लगाने के बाद अब साइड से जहाँ बुकरम है वहाँ वहाँ उसके पास पास सिलाई लगा देंगे और फिर अंदर से गले को काट लेंगे, फिर अंदर को मोड़ देंगे। तो इस तरह गला बनाया मैंने, जैसा आपका तरीका हो वैसे तो भाई मैं क्या कह सकती हूँ, जो सिलाई जानते हैं वो तो ज़्यादा बेहतर जानते हैं, मैं इतनी एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन हाँ अपने काम में सारे कर लेती हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है। जैसे यूट्यूब पे हूँ तो इसमें ही सब्सक्राइबर ने किसी ने कहा है कि जैसी मैं हिंदी बोलती हूँ तो ऐसी हिंदी समझते नहीं है, तो मुझे समझ नहीं आ रहा कि और कैसी हिंदी बोल सकती हूँ मैं। भाई जो बहुत बिल्कुल देसी हैं, हरियाणा के हैं या कहीं के हैं, वो लोग भी बोलते हैं और उन उनके अच्छे सब्सक्राइबर हैं, अच्छे उनकी वीडियोज़ पे व्यू आते हैं, तो उनकी हिंदी या हरियाणवी लोग समझते ही हैं। अब पता नहीं मैं शायद इतना बेकार बोलती हूँ कि आप लोगों को समझ नहीं आता, तो उसके लिए तो देखो मैं माफ़ी चाहूँगी। और मैं जैसी हूँ वैसी आपके सामने हूँ। देखो बनावटी मेरे बस की है नहीं बहुत ज़्यादा बनावट करना या इस तरह, मतलब मैं जैसी घर में रहती हूँ वैसी ही आपको दिखती हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं यूट्यूब पे थोड़ा सा काम करती हूँ तो इसके लिए मैं कुछ अलग से एफर्ट करती हूँ कि अलग से तैयार हो ये हो। अभी मेरे पास सिंपल फ़ोन है, इसी से मैं अपनी वीडियो बनाती हूँ, इसी से एडिट करती हूँ और मेरा काम केवल मैं खुद करती हूँ, मेरे काम में किसी और का एक परसेंट भी हाथ नहीं है कि कोई मेरे काम में एक परसेंट भी मेरी मदद करता है। मैं जितना भी काम अपनी वीडियो पर करती हूँ खुद अकेले करती हूँ, वीडियो बनाना, एडिट करना, अपलोड करना, सब कुछ। अब थंबनेल वगैरह मुझे बहुत ज़्यादा इतना मतलब ये कह लिए तो अभी ज़्यादा बनाना नहीं आता है या जो भी है, धीरे धीरे सीख जाऊंगी, अभी नई हूँ तो।
और मेन चीज़ है मेरा ना थोड़ा सा टाइम पास हो जाता है इससे कि मैं थोड़ा सा टाइम मेरा जो भी मेरा खाली टाइम होता है अपना पेड़ पौधों में और अपनी वीडियो में मैं बिता लेती हूँ। तो इससे ना मुझे अकेलापन भी थोड़ा कम लगता है, क्योंकि बच्चे भी अभी भी नहीं हैं तो घर ना कितना छोटा हो या बड़ा हो तो एक अलग बात है, लेकिन घर अगर घर में आदमी नहीं है तो घर खाने को आता है। आप समझ सकते हैं ये बात। जो माएँ अकेली रहती हैं वो इस बात को बखूबी समझती हैं।
सूट बन गया है। फिर कोशिश कर रही हूँ आज कि ये बना लूँ। बस पल्ले तुरपने रह रहे हैं, मतलब तुरपाई करूँगी उस पर, लेकिन मोटा मशीन से करूँगी इनको, कच्चा करते हैं जो। और ये बन के तैयार हो गया, पहन के भी देख लिया, सही आया है। अभी सिलूँगी प्लाजो, प्लाजो सिल के तब आपको पहन के दिखाऊंगी कैसा आता है।
देखो प्लाजो सिल गया और ये सूट के बस मैं पल्ले ही तुरप रही थी, मतलब कच्चा कर दूंगी मशीन से, उसके बाद हम करेंगे इस पर तुरपाई सुई से, बारीक बारीक धागे से जो करते हैं तुरपन, तो वो करूँगी। और ये पल्ले मैंने फिनिश करके एकदम निशान लगा लिए थे और अब मैं इनको कच्चा कर दूंगी। तुरपाई करने के बाद फिर ये सिलाई हम उधेड़ देंगे, तो उससे क्या होता है एकदम सीधी सिलाई तुरपाई जब करते हैं हम झोल नहीं आता और सीधा सीधा जल्दी जल्दी तुरपाई हो जाती है। लेकिन जो टेलर होते हैं ना वो कच्चा करे बिना ही कर लेते हैं, क्योंकि उन्हें ना प्रैक्टिस हो जाती है बहुत जल्दी जल्दी करने की। तो ये सूट बनकर तैयार है। अभी गले वगैरह पे सब पे तुरपाई होगी, बाजू पे, गले पे, पल्लों पे। और ये इस तरह मैंने बनाया है। अभी मैं आपको पैर के भी दिखाऊंगी एक बार। और ये बन गया है इसका प्ला, प्लाजो, मैंने इलास्टिक डाल के बनाया है। इलास्टिक की जगह वैसे नाड़ा भी डाल सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। और देख सकते हैं आप कैसी फिटिंग आई है। और ज़्यादा ढीला डाला सा या ज़्यादा टाइट सा मैंने नहीं बनाया, बस ऐसा बनाया ना ज़्यादा ढीला लगे ना ज़्यादा टाइट लगे, बस मैं इसमें कंफर्टेबल हूँ।
तो जी बन गया है सूट। और ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह बजे के आसपास में लगी थी शायद, बार नहीं साढ़े बारह, और अभी बज रहे हैं पाँच, चार बज के छप्पन मिनट हो रही है। और ये प्लाजो और कुर्ता दोनों चीज़ सिली है। कटिंग आज नहीं की, कटिंग कर ली थी एक दिन पहले, और कि सिलूँ नहीं सिलूँ ख़राब हो जाएगा, ये हो जाएगा, क्योंकि थोड़ा थोड़ा सा तो मुझे आता है सिलाई करना। तो फिर मैंने आज हिम्मत करके सिली दिया है और मैंने अभी आपको दिखाया। अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके बताना कि आपको कैसा लगा जो मैंने ये सूट सिलाया अपना।
बस मुझे जैसा आता था मैंने सिल लिया है, भाई कमी मत निकालना। <laughs> लेकिन अगर कोई सुझाव देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, बता सकते हैं कि आप इसे और बेटर कर सकती हैं इस तरह करके, क्योंकि जो एक्सपर्ट होते हैं सिलाई में उन्हें तो कमियां अपने आप दिख जाएंगी। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मैंने अच्छा बना लिया है, लेकिन जो एक्सपर्ट होते हैं ना उन्हें ना कमी दूर से ही दिख जाती है चीज़ों में। तो अगर कुछ कमी लगे तो प्लीज़ बताना। और ये आपके सामने है जैसा भी सिला है, कंफर्टेबल है, ज़्यादा टाइट मैंने नहीं सिला है क्योंकि ज़्यादा टाइट ना फिर गर्मी में दिक्कत है, हल्का सा लूज सा ही सिला है, तो मैं कंफर्टेबल हूँ इसमें। तो चलिए मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को नमस्ते और बाय बाय।
और अगर मेरे channel पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर लें और मेरे channel को सब्सक्राइब करे बिना ना जाएं। धन्यवाद।